हेलो फ्रेंड्स, SAFAL STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। आप सभी लोग जानते हैं कि reet की परीक्षा हो चुकी है और हमारे पास कंटिन्यूसली बहुत सारे बच्चों की क्वेरी आ रही है कि परीक्षा reet की हो चुकी और अब तक हम लोग reet में व्यस्त थे। अब हम लोग चाहते हैं कि हम लोग 1st_grade का पेपर भी दें, 1st_grade का फॉर्म हमने ऑलरेडी भरा हुआ है, तो क्या हम इतने कम समय में 1st_grade की तैयारी कर पाएंगे या नहीं? तो देखिए, इंडिविजुअली सारे बच्चों को आंसर कर पाना कई बार डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम एक वीडियो बना के आप सबको इसके बारे में थोड़ा सा बता दें। देखिए, सबसे पहले अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो ये चीज़ अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि क्या ये हो सकता है क्या। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो असंभव हो, और स्टूडेंट्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आप लोग एक तरह से जिसको देखा जाए तो इस समय फुल ऑफ एनर्जी होते हैं। अगर आप चाहें तो अगर अपनी एनर्जी पॉजिटिव सेंस में एक तरफ डाइवर्ट करें तो कुछ भी हो सकता है। 1st_grade का पेपर क्रैक करना बहुत मुश्किल नहीं है अगर आप थोड़ा सा उसको लगन से तैयारी करें तो। दूसरा एक चीज़ मैं यहाँ पे रोक के ये बात और कहना चाहूँगा कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि हमारी कंपटीशन कई पुराने बच्चों से भी होगी जो कई सालों से तैयारियाँ कर रहे हैं। देखिए, कर रहे होंगे, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता कौन कितने साल से तैयारी करता है। अगर सही डायरेक्शन में कम समय के अंदर भी पूरी एनर्जी अगर आप अपनी फोर्स लगा सकते हैं तो डेफिनेटली आप आराम से इसकी तैयारी कर सकते हैं। आप जानते हैं कि फर्स्ट पेपर के अंदर, 1st_grade के पेपर में दो परीक्षाएं आपको अलग-अलग देनी पड़ती हैं। कौन-कौन सी? एक तो आपका पेपर 1 होता है और एक पेपर 2। एक आपका सब्जेक्ट का पेपर है, वहाँ आपको असली मेहनत चाहिए, तो सब्जेक्ट के पेपर में आपको ठीक से मेहनत करनी पड़ेगी। उसके अलावा अगर हम लोग देखें तो बाकी सभी चीज़ें वो हैं, पेपर 1 पूरा का पूरा वो है जो आपने किसी न किसी परीक्षा की तैयारी के दौरान पढ़ा होता है, आपको एक क्विक रिविजन चाहिए खाली। तो एक बार जैसे मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ, अगर आप फर्स्ट पेपर की बात करें तो 1st_grade पेपर 1, इसके अंदर पहला पेपर होता है history of Rajasthan, Indian history, special emphasis on Indian national movement. अगर हिंदी में मैं आपको बताऊं तो पहला जो हिस्सा है, विषय है पहला, वो है भारत का इतिहास और rajasthangk का इतिहास, और उसमें भी लिखा हुआ है कि विशेष रूप से हम बाकी चीज़ें नहीं पूछेंगे, विशेष रूप से हमें मो-, मोटी-मोटी चीज़ पूछनी है, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन। तो देखिए, राष्ट्रीय आंदोलन आपने सभी ने परीक्षा के दौरान पढ़ा है और rajasthan की हिस्ट्री तो आप हर परीक्षा के लिए पढ़ते हैं, तो ये बेसिक बातें हैं जो आपकी पढ़ी हुई होती हैं। rajasthan की हिस्ट्री भी पूरी नहीं है, उसमें भी सेलेक्टेड पोर्शन है, कौन-कौन सा पोर्शन पढ़ना है वो आपको सिलेबस क्लियरली बताता है कि आपको गुर्जर और परिहार पढ़ने हैं, चौहान अजमेर के पढ़ने हैं, दिल्ली सल्तनत पढ़ना है, मेवाड़, रणथंभौर, जालोर, rajasthan और मुगल संबंध, राणा सांगा, महाराणा प्रताप, मान सिंह ऑफ आमेर, चंद्रसेन, राय सिंह ऑफ बीकानेर, राज सिंह ऑफ मेवाड़, यही इतना ही पढ़ना है। इसके अलावा 1857 की क्रांति में rajasthan का योगदान और rajasthan का एकीकरण। फिर उसके बाद rajasthan का जो कल्चर वाला, संस्कृति वाला पोर्शन है, जिसके अंदर हम लोक देवता, लोक देवी, लोक देवता, या फिर हम rajasthan के पेंटिंग, चित्रकला, rajasthan का साहित्य, ये सब चीज़ें पढ़ते हैं, वाद्य यंत्र पढ़ते हैं, ये सारा आपका सिलेबस है। तो ये आप सभी ने पहले से पढ़ा होता है, तो इसको यूं ना माने कि हमें अलग से तैयारी करनी है, हाँ एक रिवीजन ज़रूर करनी चाहिए। इसके अलावा आपको थोड़ा सा पोर्शन मैथमेटिक्स का पढ़ना है, गणित का पढ़ना है, लेकिन गणित भी यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें, गणित से सबसे पहले मैं रीजनिंग की बात करूँगा। रीजनिंग भी कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रीजनिंग यहाँ पे नहीं आती, वही रीजनिंग है जो सब परीक्षाओं के अंदर आप पढ़ते आए हैं। जैसे कि रीजनिंग के अंदर आपका एनालॉगी है या सीरीज़ कंप्लीट करना आता है ना कि इसके बाद क्या आएगा, तो वो सीरीज़, कोडिंग डिकोडिंग, रक्त संबंध, और रक्त संबंध के अलावा वेन डायग्राम, नंबर रैंकिंग, इसी तरह की चीज़ें आएंगी। और मैथ्स में बेसिक चीज़ें, गुणा भाग, जो छोटी मोटी चीज़ें हैं वो सब आपका आएगा। इसके साथ साथ आपका एक छोटा सा पोर्शन यहाँ पे स्टेटिस्टिक्स का है। स्टेटिस्टिक्स हर भर्ती परीक्षा का हिस्सा नहीं होता है, तो वो आपको ज़रूर देखना पड़ेगा। लेकिन स्टेटिस्टिक्स का जो सिलेबस है वो मैं आपको बताऊँ कि स्टेटिस्टिक्स में जो पहला चैप्टर होता है वही आपका सिलेबस है, इसलिए वहाँ पर आपको कुछ बहुत विशेष काम करने की ज़रूरत नहीं है। मैथ्स का जो आपका सेकेंडरी लेवल का सिलेबस है उसमें से कुछ कुछ चीज़ें आएंगी, लेकिन आप एक चैप्टर पढ़ते आए हमेशा नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम अगर आपको ठीक से आता है तो ऑलमोस्ट ये पूरा का पूरा आपका वहाँ से कवर हो जाता है। इसके साथ साथ क्षेत्रमिति आप नाम सुनते हैं, मेंसुरेशन जिसको बोलते हैं। क्षेत्रमिति के अंदर हम लोग पढ़ते हैं ना सिलेंडर का या किसी चीज़ का क्षेत्रफल, क्यूब का क्षेत्रफल, वो सब चीज़ें यहाँ पे आपको पढ़नी है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी मेहनत चाहिए। तो प्रैक्टिकली अभी तक अगर हम लोग देखें तो आपको जो अलग हटके पढ़ना है वो एक मेंसुरेशन है। वो भी मैं तब मानता हूँ कि अगर आपने किसी और भर्ती परीक्षा में ये ना पढ़ा हो। और मेंसुरेशन के अलावा एक चैप्टर आपको मीन मोड मीडियन का, माध्य माध्यिका और बहुलक का पढ़ना है। उसके अलावा फिर आ जाता है हिंदी। हिंदी में संधि विच्छेद, उपसर्ग प्रत्यय, विलोम शब्द या फिर शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि और अंग्रेजी के परिभाषिक शब्द, ये वो चीज़ें हैं जो हर बच्चे ने बहुत आराम से पढ़ी होती हैं। तो इनमें आपको विशेष रूप से कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, ये सब तो आपको पहले से आता है, रिवीजन करना है। इंग्लिश में भी अगर आप देखेंगे तो इंग्लिश में भी यही चीज़ें हैं, जैसे टेंस आएगा, वॉइस आएगा, नरेशन जिसको आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच बोल देते हो, आर्टिकल प्रीपोजिशन, इसके अलावा सेंटेंस का करेक्शन और ऑफिशियल और टेक्निकल वर्ड। ऑफिशियल और टेक्निकल वर्ड एक बार पढ़ने होते हैं, दोनों जगह काम आते हैं। यहाँ पे हिंदी से अंग्रेजी, यहाँ पे अंग्रेजी से हिंदी, वर्ड एक ही रहता है, कोई डिफरेंस उसमें नहीं है। इसके अलावा सामान्य बोलचाल के शब्द और प्रीफिक्स सुफिक्स, जिसको हिंदी में उपसर्ग प्रत्यय बोलते हैं, वैसे यहाँ पे प्रीफिक्स सुफिक्स होता है। तो ये जो चीज़ें हैं, ये हमारा टोटल सिलेबस है। उसके बाद में अगली जो चीज़ है हमारी, उसका नाम है करंट अफेयर। करंट अफेयर के बारे में विशेष रूप से कुछ अलग से तैयारी करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि करंट अफेयर तो आप हमेशा हर वैकेंसी के लिए पढ़ते आए हैं, तो वो आपका वैकेंसी स्पेसिफिक नहीं होता। करंट अफेयर का मतलब वर्तमान घटनाएं हैं, तो जो अगर आप पढ़ रहे हैं तो पहले से आपकी कवर्ड है। उसके बाद आता है जनरल साइंस, सामान्य विज्ञान या दैनिक विज्ञान जिसको बोलते हैं। जनरल साइंस के अंदर मेनली वही सारी की सारी चीज़ें, जैसे परमाणु के बारे में पूछा जाता है, कार्बन के बारे में पूछा जाता है, और थोड़ा बायोलॉजी वाला जो पार्ट है जिसमें टिश्यूज़ वगैरह के बारे में, ऊतक वगैरह के बारे में पूछा जाता है, बीमारियों के बारे में पूछा जाता है, बायोडाइवर्सिटी के बारे में पूछा जाता है। तो ये जो बेसिक बेसिक बातें होती हैं जो आप हर वैकेंसी के लिए पढ़ते हैं वही है। फिर आता है पॉलिटी।
अगर हम पॉलिटी देखें तो पॉलिटी के अंदर भी सेलेक्टेड टॉपिक हैं। जैसे पॉलिटी के अंदर एक तो हम लोगों को ये पढ़ना है कि भारत के संविधान की विशेषताएं क्या-क्या हैं, हमें पढ़ना है कि भारत में कैबिनेट, प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति, इनके राष्ट्रपति नहीं सॉरी कैबिनेट, प्राइम मिनिस्टर और हाँ राष्ट्रपति, इनके शक्तियाँ, इनकी रोल क्या है। इसके अलावा हमें पढ़ना है संसद के बारे में और हमें पढ़ना है सुप्रीम कोर्ट के बारे में। दैट्स इनफ, इतना पढ़ लीजिए, इतना काफ़ी है पॉलिटी में। और ये बहुत बेसिक बातें, अगर मैं इसको नोट्स की भाषा में बात करूँ तो नोट्स बनाएंगे मुश्किल से इनके पच्चीस, बीस, पच्चीस, तीस पेज के नोट्स बनेंगे, इससे ऊपर नहीं जाएंगे। इतना सा पोर्शन ये कवर करना है। rajasthan की ज्योग्राफी, अगर आपने rajasthhan की कोई भी भर्ती परीक्षा में पार्टिसिपेट किया है, छोटी से लेके बड़ी तक, तो कुछ और आपने पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, rajasthan की ज्योग्राफी आपने ज़रूर पढ़ी है। rajasthan का क्षेत्रफल, rajasthan के जिले, rajasthan के अंदर नदियाँ, rajasthan का प्रवाह तंत्र, rajasthan की झीलें, सब कुछ। तो यही सब चीज़ें यहाँ भी आएगी और उसमें भी सेलेक्टेड टॉपिक। उसके बाद एक टॉपिक यहाँ पे आपका आ जाता है जिसका नाम है एजुकेशन मैनेजमेंट। एजुकेशन मैनेजमेंट का एक ऐसा कोर्स है, ऐसा एरिया है जो देखने में बड़ा लगता है लेकिन ये बड़ा है नहीं। इसमें ध्यान से देखिए, बिल्कुल छटे हुए टॉपिक हैं, टू द पॉइंट बातें हैं, उतना पढ़ लीजिए, मोर देन एनफ। जैसे एजुकेशन मैनेजमेंट में कॉन्सेप्ट क्या है, फंक्शन और प्रिंसिपल सिद्धांत, तो ये थ्योरेटिकल बातें हैं। इन थ्योरेटिकल बातों के लिए तो दो तीन चार पेज के नोट्स काफ़ी होते हैं। फिर सेलेक्टेड टॉपिक है, जैसे आपको S E S C E R T पढ़ना है, बी एस ई आर पढ़ना है, आई ए एस ई पढ़ना है, डाइट पढ़ना है, तो जो है वो सेलेक्टेड टॉपिक है। ये अच्छे नंबर दिलाता है आपको, तीस नंबर का ये लगभग रोल प्ले करता है और बहुत आराम से इसमें तो अगर आप ठीक से तैयारी करें तीस में से तीस नंबर आपके आएंगे। तो यहाँ तक हमारी बात हो जाती है कि ये तो है हमारा पेपर वन। अब बात आती है पेपर टू की। तो देखिए पेपर टू में आपको गाइडेंस चाहिए, डिपेंड करता है कि आप किस विषय से पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं। तो अगर आपका सब्जेक्ट commerce है या फिर आपका सब्जेक्ट Economics है, इन दो में से एक है, तो आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं और हम लोग डेफिनेटली आपको एग्जाम से बहुत पहले दोनों कोर्सेज हमारे फ्री कर देंगे। पिछले दस पंद्रह दिन से मैं विशेष कुछ बैचेस थे, क्लासेस, इनके लिए मैं जोधपुर गया हुआ था, तो हम लोगों ने यूट्यूब पे भी और ऐप पे भी कुछ दिन के लिए क्लासेस होल्ड की, लेकिन उस पीरियड में टेस्ट वगैरह चल रहे थे आपके। अब हम क्लासेस वापस रिस्टोर कर रहे हैं, तो हमारा सिलेबस बहुत आराम से एग्जाम से पहले अच्छे से हो जाएगा और हो सकेगा तो हम लोग इसके लिए क्रैश कोर्स भी लॉन्च करेंगे। तो अगर आपको लगता है कि हम आपको सपोर्ट कर सकते हैं तो फर्स्ट पेपर या सेकंड पेपर किसी में भी आप एक आ, हम लोगों के साथ जुड़ के भी इसका बेनिफिट ले सकते हैं। और अदरवाइज़ आप सेल्फ स्टडी करते हैं, आप कहीं और पढ़ते हैं तो भी मन लगा के पढ़िए, आपकी इतने समय में बहुत अच्छी तैयारी हो सकती है, क्योंकि अभी तक जो डेट है हमारे पास वो पंद्रह अक्टूबर है। पंद्रह अक्टूबर से पहले परीक्षा होनी नहीं है, पंद्रह अक्टूबर तो अनाउंस डेट। पंद्रह अक्टूबर से अगर हम लोग अभी से देखें तो देखिए आपके पास पूरा अगस्त पड़ा है, पूरा सितंबर पड़ा है और अगस्त के अक्टूबर के पंद्रह दिन, लगभग ढाई महीना, ढाई महीना आपके पास में है। और अभी भी संभावनाएं ऐसी हैं, इस बारे में कुछ कहना अभी सही नहीं है, लेकिन ऐसी संभावनाएं हैं कि ये परीक्षा आगे पीछे हो सकती है। ना भी हो तो भी ढाई महीने तो किसी हाल में आपके पास में है। ढाई में से अगर आप दो महीने भी पकड़ के चलें और दो महीने मन लगा के मेहनत कर ली जाए तो ये एग्ज़ाम क्रैक करने लायक है, सब्जेक्ट टू कंडीशन कि दो महीने आप अपनी पूरी एनर्जी इसी पे लगाएंगे और डावाडोल नहीं होंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके जो छोटे मोटे डाउट्स हैं इस संबंध में वो क्लियर हुए होंगे। एक पॉजिटिव वाइब के साथ में अपनी पढ़ाई शुरू कीजिए और यूं ही हमसे जुड़े रहिए। आज के सेशन के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot.